अंग्रेजी राज की गुलामी से आजादी के लिए भारत ने जो लडाईयां लड़ी उसमें लगातार हत्यार बंद विरोध भी शामिल था जो 18 वी शताब्दी से लेकर देश को आजादी दिलाने के अंत तक चारी था विरोध का पहला चरण सन 1857 के महा विद्रो के रूप में सामने आया जब अंग्रीजी राज को अजारखन के बिर्सा मुंदा जसर स्थानी करांतिकारियों एवं पुणे के चापेकर बंदों द्वारा लगातार चनौती दी गई तब कुछ दशक तक इन करांतिकारी विद्रों का बरबरता से दमन किया गया हालां की सदी के अंत तक ग्रांतिकारियों के नेद्वत में एक नए प्रकार की सशस्त्र ग्रांती ने जम लिया जो अधिकतर शिक्षित मध्यवर्ग से जुड़ा था विपलवी भारत उनकी कहानी है ग्रांतिकारी बंकिम चदर चटो पाध्याय की लेखनी विशेश रूप से उनके द्वारा रचत गीत वंदे मातरम एवं स्वामी विविकानत के विचारों से प्रभावित थे ऐसे परिवेश में अर्विंद खोश और विनायक सावरकर जैसे नेताओं के नेत्रुत्म में क्रांतिकारीयों की पहली पीड़ी ने भारत और दुनिया के अलग-अलग छेत्रों से संबंध चोड़ना शुरू कर दिया था आम तोर पर इन क्रांतिकारीयों के संपर्ख का माध्यम गुप्त समतियां जैसे अनुशीलन एवं योगांतर जैसी समितियां हुआ कर दी थे रास बिहारी बोस, बागा जते, सचंद्रनाथ सान्या, चंद्रशीखर आजार, भगत से और मदल्लाल धींगडा जैसे प्रसिद करांतिकारीयों के नाम अधिकतर भारतियों ने सुने होंगे फिर भी यह ध्यान देने की बात है कि उन्होंने जो कारे किया वह सर्फ वीर्ता से जड़े निजी कारे नहीं थे ये सभी करांतिकारी पूरी तरह देशी सम्बंधों एवं विदेशी संपर्क सूत्रों से जड़े होकर साथ एक बड़े आंदोलन का हिस्सा थे करांतिकारियों ने आपनिवेशिक अधिकारियों जैसे 1912 में दिल्ली के वाइस रॉई लॉर्ड हेस्टिंग्स को निशाना बना कर हमला किया लेकिन ध्यान देने की बात ये है कि करांतिकारियों का बड़ा उदेश अंग्रेजों के लिए काम कर रहे भारतिय सेनिकों के बीच विद्रो पैदा करना था प्रथम विश्वयुद्ध के दोरान गदर का प्रयास वितिय विश्वयुद्ध के दोरान आजाद हिंद फौज और आखिरकार 1946 का नौ सैनिक वित्रो जिसने भारत की आजादी की लड़ाई का नेत्रत्व किया विपलवी भारत की यही कहानी है अंग्रेजी औपनिवेशिक शासन से भारत की आजादी की लड़ाई में करांतिकारियों एवं उनकी सशस्त करांती की कहानी एक प्रमुक हिस्सा है अहिंसक राजनीतिक आंदोलन के दृष्षिकोन से देखा जाए तो इसे अकसर उचित स्थान नहीं दिया गया है विक्टोरिया मेमोरियल हॉल में इस नई गैलरी का ओदेश उननिस सु सेंटालिस तक की सभी घटनाओं को समग्र दृष्षिकोन प्रदान करना है और क्रांटिकारियों द्वारा निभाई गई प्रमुख भूमिका को दिखाते हुए स्वतंत्रता संक्राम के अतिहास को संतुलित बनाना है